Welcome back students. आज की इस वीडियो में Roman numbers से रिलेटेड जो भी क्वेरीज होते हैं सभी बच्चों के, वो सॉल्व करेंगे हम लोग और Roman numbers को जानेंगे कैसे लिखते हैं, कौन सा नंबर रिपीट होता है, कौन सा नहीं होता है रिपीट। स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले Roman numbers में हम लोग वन, वन को कभी भी आई लिखते हैं। सिमिलरली फाइव को वी, टेन, टेन को हम लोग एक्स लिखते हैं, फिफ्टी, फिफ्टी को हम लोग एल लिखते हैं, हंड्रेड को सी से इंडिकेट करते हैं, फाइव हंड्रेड को डी से और थाउजेंड को एम से। इतने सारे जो न्यूमरल्स है यूज़ करेंगे हम लोग Roman numbers में। अब इनमें से रिपीट कौन सा होता है और कौन कौन सा नहीं होता है, तो जो जो रिपीट होता है तो उसको पहले लिखते हैं। रिपीटेड नंबर्स जो होते हैं हमारे वो है I, X, C and M. ये रिपीटेड नंबर है और ये मैक्सिमम थ्री टाइम्स रिपीट होते हैं, ठीक है। मैक्सिमम जो तीन बार ही होते हैं, और जो रिपीट नहीं होते हैं वो कैन नॉट बी रिपीटेड जिसे हम बोल सकते हैं वो है हमारा वी, एल एंड डी। ये रिपीट नहीं होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और लिखते हैं। कम से कम हंड्रेड तक आप लोग लिख ही लेते हैं, तो हम अभी लिखते हैं कुछ कुछ, उसके बाद आप हंड्रेड तक लिखें, थाउजेंड वगैरह शॉर्टकट तरीका जो है वो बताऊंगा। जैसे वन, टू, वन के लिए हम लोग आई, टू के लिए आई को रिपीट करेंगे, टू टाइम्स हो जाएगा। थ्री के लिए आई को अगेन रिपीट करेंगे थ्री टाइम्स के लिए। मैंने कहा था थ्री टाइम मैक्सिमम रिपीट करना है, तो हमने थ्री टाइम्स रिपीट कर लिया। अब फोर के लिए हम लोग बाद में लिखेंगे, सबसे पहले फाइव के लिए देखते हैं। फाइव के लिए वी लिखते हैं और वी में आई सब्ट्रैक्ट करना है, यानी कि वन आई और वी लिखेंगे तो फोर होता है, ठीक है। वी का मतलब फाइव हो गया, उसमें माइनस वन हो गया, पीछे आई दिए तो, ठीक है, यानी आई वी फोर हो जाता है। सिक्स के लिए <clears throat> वी में प्लस करना है वन, यानी कि आई को प्लस करेंगे। सिमिलरली फिर से हम लोग रिपीट करते हैं आई को, वी डबल, एट को वी ट्रिपल आई, और फिर हम लोग यहाँ टेन लिखेंगे पहले, तब नाइन को लिखेंगे। टेन के लिए हमने जाना एक्स होता है और एक्स में वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो नाइन हो जाएगा, तो आई और एक्स लिखेंगे हम लोग नाइन के लिए। सिमिलरली ट्वेंटी तक लिख के दिखाता हूँ, उसके बाद बाकी आगे बताएंगे धीरे धीरे। हम्म, इलेवन के लिए हम लोग एक्स लिखेंगे, एक्स का मतलब टेन हो जाता है और प्लस वन, इलेवन हमारा कैसा होता है, ten plus one equal to eleven होता है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, टेन का एक्स हो जाता है और प्लस आई का वन लिखते हैं। इसी तरह हमारा ten plus two equal to twelve होता है। हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, एक्स का मतलब टेन और डबल आई टू हो जाता है। सिमिलरली इसी तरह हम लोग लिखते जाएंगे टेन और ट्रिपल आई। वहाँ पर पुराने कंडीशन में आ गए हैं तो हम लोग फिफ-, पहले फिफ्टीन को देख लो, एक्स और वी होता है, तो फोर्टीन के लिए क्या करेंगे, वी में वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर्टीन हमारा हो जाएगा, है ना। फिर से रिपीट होगा, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन के लिए एक्स में क्या करेंगे, डबल एक्स हो जाएगा हमारा, कितना होता है नाइन, ट्वेंटी में minus one equal to nineteen होता है, ठीक है। ट्वेंटी के लिए डबल एक्स लिखते हैं हम लोग और वन माइनस करना है तो एक्स आई एस हो जाएगा, ठीक है, एक्स आई एक्स, और ट्वेंटी के लिए डबल एक्स। तो इसी तरह हम लोग को, अ, कैसे लिखते हैं, अभी टेन और आगे हम बताते हैं। <clears throat> ट्वेंटी तक हमने जाना लिखने के लिए। अब सबसे पहले थर्टी कैसे लिखते हैं, थर्टी के लिए हम लोग ट्रिपल एक्स हो जाएगा। अब थ्री टाइम्स हमारा एक्स रिपीट हो चुका है, तो फोर्टी कैसे लिखेंगे हम लोग, और फिफ्टी कैसे। बाकी सारे थर्टी वन थर्टी टू तो लिख ही लेंगे आप लोग। तो फोर्टी से पहले हम लोग फिफ्टी को क्या कहते हैं, फिफ्टी के लिए हम एल लिखते हैं और एल में मान लीजिए फिफ्टी मैं यहाँ है, ठीक है, तो एल हो गया। लेकिन फोर्टी के लिए फिफ्टी में माइनस टेन करेंगे हम लोग तो फोर्टी होता है। तो एल के पहले क्या करेंगे, एक्स लिखेंगे तो फोर्टी हमारा हो जाएगा। ये टेन हो गया, माइनस हो गया, एल हो गया फिफ्टी में, ठीक है। सिक्सटी फिर से हम लोग रिपीट करेंगे उसी तरह, सिक्सटी में एल के साथ क्या करेंगे, एक्स, यानी कि fifty plus ten equal to sixty होता है हमारा। तो फिफ्टी हमारा हो गया एल और टेन एक्स हो जाता है equal to sixty. Seventy similarly करेंगे एल डबल एक्स, एट्टी के लिए L triple X, again three times repeat हो चुका हमारा, तो नाइन्टी और हंड्रेड। हंड्रेड के लिए क्या करेंगे हम लोग, सी लिखते हैं, हंड्रेड हो जाता है हमारा सी। तो नाइन्टी के लिए क्या करेंगे हम लोग, हंड्रेड में माइनस टेन करेंगे इक्वल टू नाइन्टी होता है। तो सी के माइनस क्या करेंगे, सी में एक्स माइनस करेंगे, टेन हमारा एक्स होता है, तो एक्स और सी हो जाता है हमारा नाइन्टी। आप इसी तरह सारे के सारे लिख सकते हैं हंड्रेड तक में। अब चलते हैं हम लोग कुछ Roman numbers से रिलेटेड क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे इसी वीडियो में। तो हम लोग ने क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने के लिए आए हैं। तो write each of the following Roman numerals. यहाँ क्वेश्चन हमारा बोल रहा है कि जो Roman numeral numbers लिखना है हमें इन Hindu Arabic number का। मान लीजिए एट जो हमारा Hindu Arabic number है, इसका Roman numbers लिखना है, तो कैसे लिखेंगे हम लोग? एट के लिए हम लोग वी लिखते हैं फाइव और प्लस क्या होता है थ्री। एट हमारा होता है five plus three equal to eight. तो हम लोग क्या लिखेंगे, वी और ट्रिपल आई। फोर्टीन के लिए हम लोग लिखेंगे एक्स यानी कि ten plus five minus one, ठीक है। तो क्या करेंगे, एक्स के साथ आई और वी लिखेंगे। फोर के लिए आई वी होता है और टेन होता है एक्स। सिमिलरली हमारा नेक्स्ट नंबर है ट्वेंटी फाइव। अब ट्वेंटी फाइव में क्या करेंगे, ट्वेंटी प्लस फाइव करेंगे हम लोग। ट्वेंटी के लिए डबल एक्स और फाइव के लिए वी।
डी नंबर हमारा है ट्वेंटी नाइन। ट्वेंटी नाइन के लिए हम लोग क्या करेंगे, डबल एक्स लिखेंगे, यानी कि ट्वेंटी हो गया। नाइन के लिए क्या होता है, आई और एक्स, तो हमारा double X I X twenty nine होता है। अब ई नंबर हमारा है थर्टी थ्री। थर्टी थ्री के लिए क्या करेंगे हम लोग, ट्रिपल एक्स थर्टी होता है, ये थ्री टाइम्स रिपीट हो गया, और सेम थ्री का वन टू थ्री, यानी triple I is three, thirty plus three thirty three. F number हमारा थर्टी एट है। अब थर्टी एट हम लोग कैसे लिखते हैं, ट्रिपल एक्स और एट के लिए क्या करेंगे हम लोग, वी और ट्रिपल आई, ये हमारा थर्टी एट होता है। सिक्सटी सिक्स ये कैसे लिखेंगे, तो fifty plus ten plus six, तो फिफ्टी के लिए हम लोग क्या करते हैं, एल लिखते हैं। सिक्सटी के लिए क्या होगा, एक्स, एल एक्स तो सिक्सटी हो गया हमारा, और सिक्स के लिए जो लिखते हैं वी और आई, ये हमारा सिक्सटी सिक्स हो जाता है। और चलते हैं नाइन्टी एबव में हम लोग थोड़ा चल लेते हैं। नाइन्टी फाइव के, नाइन्टी फाइव के लिए हम लोग क्या करेंगे बच्चों, तो नाइन्टी पहले लिखते हैं। नाइन्टी के लिए हम लोग पहले सेंचुरी और उसके माइनस टेन, यानी कि एक्स सी होता है हमारा नाइन्टी और फाइव के लिए वी, एक्स सी और we. Similarly हमारा सेवेंटी एट लिख लेते हैं एक और। सेवेंटी कैसे लिखते हैं हम लोग, तो यहाँ आप देखेंगे सेवेंटी कैसे लिखते हैं, एल डबल एक्स, तो L double X fifty plus twenty seventy, और एट के लिए वी और ट्रिपल आई। इतना काफ़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग समझते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है, क्वेश्चन नंबर हमारा टू है जो, write each of the following in Hindu Arabic number. ऐसा क्वेश्चन ऑलवेज देखने को मिलेगा एग्जाम में। तो जो मान लीजिए दिया हुआ है A number V double I और इसका हमारा Hindu Arabic number लिखना है, ये हमारा Roman number लिखा हुआ है। तो हम लोग क्या जानते हैं, वी का मतलब फाइव होता है, डबल आई का मतलब टू, तो फाइव और प्लस टू इक्वल टू कितना होता है हमारा सेवन, तो ये हमारा सेवन लिखा हुआ है, ठीक है। सिमिलरली बी को जानते हैं हम लोग, एक्स और डबल आई, एक्स का मतलब टेन हो गया और डबल आई का मतलब टू, तो ten plus two equal to twelve.
सी नंबर जानते हैं, एल एक्स और वी। एल का मतलब फिफ्टी प्लस टेन सिक्सटी और फाइव हमारा सिक्सटी फाइव होता है, ठीक है। एल का मतलब फिफ्टी हो गया, एक्स का मतलब टेन, आगे टेन है तो क्या होगा सिक्सटी हो गया और भी फिर है तो साथ में sixty five. D number L X double I, L X का मतलब सिक्सटी हुआ और डबल आई का मतलब टू, सिक्सटी टू। ई नंबर लिखते हैं, ठीक है, L double X I X, तो एल का मतलब फिफ्टी होता है हमारा बच्चों और डबल एक्स का मतलब प्लस ट्वेंटी हो गया और आई एक्स का मतलब क्या हुआ नाइन, फिफ्टी और टू सेवेंटी और बाकी नाइन सेवेंटी नाइन। हम लोग ऐसे छोटे छोटे पार्ट में इसको तोड़ के और सॉल्व कर सकते हैं, ज़्यादा लंबा अगर हो कभी भी तो, ठीक है। तो आई होप समझ में आ गया होगा आप लोग को कि Roman numbers कैसे लिखते हैं और कैसे सॉल्व करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। चलिए बाय बाय दोस्तों।